नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं Indian playback singer Mohammad aziz साहब और इंडियन Actor kamal sadana जी का। जी हाँ, हमारे हर दिल अजीज़ Mohd aziz साहब ने kamal sadana जी को भी अपनी आवाज़ दिया था। जी हाँ, और बहुत ही खूबसूरत गीत Mohd aziz साहब ने कमल जी के लिए गाया था। तो आइए पहले मैं आप लोगों को kamal sadana जी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ, फिर हमारे गीत की तरफ चलेंगे। तो आइए मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। हमने कई बार फिल्मों में देखा है कि किसी हीरो के साथ बहुत बुरा होता है और फिर उसकी किस्मत बदल जाती है और उसके साथ सब कुछ बहुत अच्छा होने लगता है। और हमारे बॉलीवुड में एक ऐसे हीरो है जिनके साथ रियल लाइफ में ऐसी घटना घटी जिसमें उनका पूरा परिवार खत्म हो गया था। उसके बाद वे फिल्मों का जाना माना नाम बन जाता है। हम लोग बात कर रहे हैं kamal sadana जी की। वे नब्बे के दशक में बॉलीवुड का एक जाना माना नाम था और उससे पहले उनके जीवन में एक बहुत दर्दनाक घटना घटा था जिसके बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। उनके पिता का नाम था ब्रज सदाना और उनके माता का नाम था सैयदा बेगम और उनके बीच अक्सर झगड़े होते रहते थे। फिर एक दिन kamal sadana के विश्व जन्मदिन पर उनके माता-पिता के बीच झगड़ा इतना बढ़ गया कि kamal sadana के पिता ब्रज सदाना ने अपने पहले पत्नी और उसके बाद अपनी बेटी को गोली मारकर हत्या कर दी। उसके बाद खुद को गोली मार ली और जहां kamal sadana के जन्मदिन की खुशियां मनाई जाना था वहां मातम छा गया। इससे kamal sadana के दिमाग पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा और उनकी काउंसलिंग की गई, जिसके बाद उनकी मानसिक स्थिति सामान्य हुई। फिर उसके बाद उनकी फिल्मों में जी हाँ एंट्री हुई और उन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ बयानवे की फिल्म बेखुदी, जी हाँ इस फिल्म में उन्होंने काम किया था और ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ था। और इस, इस फिल्म में kamal sadana जी के साथ काजोल जी भी थी। और उनके फिल्मों के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ तिरानवे की फिल्म रंग और उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म Bali umar ko salam और इस फिल्म के बाद फिर क्या था, एक से एक हिट फिल्में दी जैसे हम सब चोर हैं, फौज, जालसाज, मोहब्बत और जोंग जैसे फिल्मों में जी हाँ kamal sadana जी ने काम किए थे और बॉलीवुड के एक से एक हिट गीत दिए थे। और आज इनका उम्र जी हाँ पचास साल के लगभग हो गए हैं। इनका जन्म के बारे में बात करें तो इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तर को जी हाँ इनका जन्म हुआ था और आज जी हाँ बहुत ही कम फिल्मों में काम कर रहे हैं। Kamal sadana जी हिंदी सिनेमा से जी हाँ अब दूर हो चुके हैं, बहुत ही कम फिल्मों में काम करते हैं। तो चलिए चलते हैं अब हमारे गीत की तरफ। जी हाँ, नब्बे के दशक के इस एक्टर को भी हमारे हर दिल अजीज़ Mohd aziz साहब ने अपनी आवाज़ दिया था। हम लोग बात कर रहे हैं उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म Bali umar ko salam। इस फिल्म में एक गीत था, गीत के बोल हैं तूने तूने मेरा dil le liya। ये बहुत ही खूबसूरत गीत Mohd aziz साहब ने kamal sadana जी के लिए गाया था और इस फिल्म का Music--bappi lahiri जी ने दिया था और इस गीत का लिरिक्स नवाब आरजू जी ने दिया था। तो आइए एक झलक इस गीत की तरफ।
हे तूने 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 dil le liya।
तो यही गीत था जिसे हमारे हर दिल अजीज़ Mohd aziz साहब ने kamal sadana जी के लिए गाया था और ये गीत बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था। जी हाँ, फिल्म भी बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था और ये गीत भी बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था। और अगर आप ये गीत फुल सुनना चाहेंगे तो इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप ये गीत फुल ज़रूर सुनिएगा। तो आज हम लोगों ने बात की Indian playback singer Mohammad aziz साहब और इंडियन Actor kamal sadana जी की। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए।